hello friends, मैं रेनू आप सभी का स्वागत करती हूँ Renu the kitchen channel पे। तो दोस्तों, आज मैं मसालेदार चटपटी बहुत ही बढ़िया मूंगफली नमकीन बनाने जा रही हूँ। और अगर आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्यों आप सभी को मेरे चैनल पे अच्छी रेसिपी देखने को मिलेंगी। और बेल आइकन बटन को क्लिक करना ना भूलिएगा। तो चलिए बढ़िया चटपटी सी मसालेदार मूंगफली बनाते हैं, बिल्कुल बाज़ार जैसी। घर पे ही आज मैं आप सभी को बना के दिखाऊँगी। आइए दोस्तों, घर पे ही बनाते हैं मसालेदार मूंगफली, बिल्कुल बाज़ार जैसी। इस तरीके से अगर आप मसालेदार मूंगफली बनाएँगे तो मुँह ही खुल जाएगा। मज़ेदार मसालेदार मूंगफली। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने मूंगफली ले ली है, ये देखिए। अब चलिए, तो सबसे पहले हम मूंगफली बनाएँगे तो उसके लिए मैं मसाला ले लेती हूँ। यहाँ मसालेदार मूंगफली बना रहे हैं तो यहाँ पे मैंने मसाले ले लिए हैं। मसाले में मैंने यहाँ पे साबुत खड़ा धनिया है आधी चम्मच, ये है मेथी दाना है आधी चम्मच जो मैंने कि भूंज लिया है पहले, एक चम्मच जीरा है और ये लौंग है, लौंग मेरी कुटी कुटाई है, चार पाँच लौंग है, काली मिर्च पाउडर है और यहाँ तेज पत्ते हैं जो मैंने तोड़ के रख लिए हैं। तो सबसे पहले हम इनको मसालों को एक पैन में डाल के मैं भूंज लूँगी। मसालेदार आज हम मूंगफली नमकीन बनाने जा रहे हैं तो इस तरीके से अगर आप उसका मसाला बनाएंगे तो बहुत ही बढ़िया बनेगी मूंगफली और मज़ा भी बहुत बढ़िया तरीके से आएगा। अगर इस तरीके से मूंगफली बना के अगर आप खाएंगे तो। यहाँ पे देखिए मसाला भुन चुका है। अब इसको मैं एक प्लेट में निकाल के ठंडा कर लूँगी पहले। यहाँ पे देखिए मसाला भी ठंडा हो चुका है। अब जो ये खड़े हमारे पत्ते हैं इसको मैं हटा दूँगी। इसको हम मिक्सर में ग्राइंड नहीं करेंगे। मिक्सर में क्या होगा, हम अगर इसको मिक्सर को ग्राइंड मिक्सर में ग्राइंड करेंगे तो ये बारीक ज़्यादा हो जाएगा। इसको हमें ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। हम इसी तरीके से हाथ से इसलिए कूट रही हूँ मैं कि थोड़ा दरदरा रखना है हमें इस अपने ये मसाले को। ये देखिए, ये हल्का सा दरदरा रखना है, इसलिए मैं हाथ से पीसा है मैंने, ग्राइंड से नहीं पीसा है। अब इस मसाले को मैं इसमें रख लूँगी। आप इस मसाले को बना के नमकीन ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही बढ़िया बनेगी। यहाँ पे मैंने कढ़ाई रख ली है, कढ़ाई में तेल गरम हो चुका है। अब इस ये देखिए यहाँ पे तेल भी गर्म हो चुका है। अब इसमें मैं डालूंगी सबसे पहले मूंगफली। मूंगफलियों को हमें डाल के फटाफट से चलाना है, इस तरीके से चलाते रहना है जब तक कि हमारी मूंगफली बढ़िया से भूंजी नहीं जाती। इसको चलाते रहना है। अगर चलाएंगे नहीं तो मूंगफली जल जाएंगी हमारी, इसलिए इसको हल्के हल्के हाथ से जल्दी जल्दी चलाते भी जाना है और तेज़ आंच पे इसको हमें नहीं भूंजना है। यहाँ पे देखिए मूंगफली भी हमारी भून चुकी है अच्छे से।
चलिए तो जब तक कि मूंगफली ठंडी हो रही है, हम यहाँ पे मैंने बेसन ले लिया है, आधी कटोरी बेसन लिया है। थोड़ा सा पानी डालूँगी इसमें मैं। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, हमें ज़्यादा पतला नहीं करना है इसका पेस्ट। ये देखिए इस तरीके से हमें इसका बैटर पेस्ट रखना है। ये देखिए इस तरीके से थिक रहना चाहिए। अब इसमें मैं डालूँगी मसाला जो हमने अभी आपको बताया था, हमने मसाला बनाया था, उस मसाले को डालूँगी। इसको दरदरा ही हमने पीसा है, ज़्यादा बारीक नहीं पीसा है। अब इसमें मैं डालूँगी नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। बहुत ही बढ़िया मज़ेदार मसालेदार मूंगफली बना रहे हैं आज हम घर पे। इसको हम मिला लेंगे। इसमें मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अगर आपको और ज़्यादा चटपटा खाना है तो आप इसमें लाल मिर्च की पाउडर की मात्रा बढ़ा सकते हैं। हालाँकि इसी से हमारा बहुत ही बढ़िया चटपटा बना है मसाला। देखिए दोस्तों, वहाँ पे मसाला बन चुका है हमारा। तो यहाँ पे मैंने एक कपड़ा ले लिया है कॉटन का। इसमें जो ये मूंगफली है, जो हमने इसको ऑयल में भूंजी थी, इसको हम इस तरीके से अच्छे से पोंछ लेंगे मूंगफली को। अब यहाँ पे ये देखिए, जो पेस्ट बनाया था हमने बेसन का, वो भी तैयार है। तो देखिए, इस तरीके से हमें मूंगफलियों को डालना है। इस तरीके से इसको चला देना है। अब इसको हम इस तरीके से, तेल भी हमें ज़्यादा तेज़ गरम नहीं करना है। अगर तेज़ ज़्यादा गर्म होगा, कढ़ाई हमारी ज़्यादा तेल तेज़ होगी तो ये जल जाएँगे, अच्छे से बढ़िया से नहीं सिकेंगे और कुरकुरे भी नहीं होंगे। इस तरीके से एक एक करके हमको डालना है इसमें। ना तो हमारी आँच धीमी होनी चाहिए, ना तेज़ होनी चाहिए। इसको इसी तरीके से हम फ्राई करेंगे और अब चलाते जाएँगे, बीच ही बीच में इस तरीके से चलाते रहेंगे जब तक कि ये फ्राई अच्छे से नहीं हो जाती। ये देखिए बढ़िया सी फ्राई हो गई हैं। इसको मैंने बिल्कुल रोका नहीं है, चलाती गई थी मैं। अब इसको हम मूंगफलियों को निकाल लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, अब इसको हम ठंडी होने देंगे जब तक कि हम बाकी भी इसी तरीके से सेक लेंगे। ये देखिए, बाकी भी मैंने कढ़ाई में डाल ली हैं, चलाते रह रहे हैं इसको हम। बहुत ही बढ़िया मसालेदार मूंगफली बनके तैयार होंगी आज हमारी। तो देखिए दोस्तों, तो ये भी हमारी फ्राई हो चुकी हैं। अब इनको भी हम निकाल लेंगे। इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा और इसी तरीके से ये नमकीन masaledar mungfali बनाइएगा। मैं पक्का कहती हूँ बहुत ही बढ़िया बनेंगी और बहुत ही लाजवाब बनेंगी। अगर आप इस तरीके से इस नमकीन मूंगफली को, चटपटी मूंगफली को, नमकीन को बनाएंगे तो अपने घर पे।
ये देखिए दोस्तों, masaledar mungfali नमकीन बनके तैयार हो चुकी हैं, क्रिस्पी, बहुत ही मज़ेदार। अगर आप इस तरीके से आप बनाएँगे तो बहुत ही मज़ा आ जाएगा। बाज़ार की मूंगफली नमकीन भूल जाएँगे अगर आप इस तरीके से घर पे बनाएँगे। अगर आप सभी को मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप सभी को मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। अच्छी लगती हो तो प्लीज़ लाइक करें। धन्यवाद।